Hello guys, welcome to in this channel. इस वीडियो में हम आपके लूसेंट के सामान्य ज्ञान पुस्तक से भारत के सामान्य ज्ञान से संबंधित सेलेक्टेड 60 महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं, जो आपके कंपटीशन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकती है। सो गाइस, वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। सो लेट गेट स्टार्टेड। पहला प्रश्न देखते हैं। देखिए, ऋग्वेद में निम्नांकित किन नदियों का उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध का सूचक है? क्या बोला गया है? जो ऋग्वेद है उनमें से निम्न में से कौन सी नदी का अफगानिस्तान के आर्यों के साथ संबंध सूचक है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कुंभा एवं क्रुम, क्रुमु, ये क्रुमु है, कुंभा एवं क्रुमु नदी। ओके, इसके बारे में देख लेते हैं। ऋग्वेद में 25 नदियों का उल्लेख है, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण नदी सिंधु नदी है, जिसका वर्णन कई बार आया है। और सिंधु नदी के प्रमुख सहायक नदियां हैं क्रुमु, गोमती, कुंभा, स्वास्तु। इन सभी नदियों के बारे में देख लेंगे। नेक्स्ट आ जाते हैं, सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा एवं वेदांत, इन सभी छह भिन्न भारतीय दर्शनों की स्पष्ट रूप से अभिव्यक्ति हुई है। क्या बोला गया है? ये जितने भी दर्शन हैं, जैसे कि सांख्य दर्शन, योग दर्शन, न्याय दर्शन, वैशेषिक, मीमांसा और वेदांत दर्शन, इन सभी छह भिन्न भारतीय दर्शनों का विशिष्ट रूप से किसमें अभिव्यक्ति है या किसमें उल्लेख है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वैदिक युग में। किसमें? देखिए, ये सभी छह, ये सभी वैदिक सभ्यता के अंतर्गत आते हैं। जैसे इनमें के प्रमुख है, प्रमुख दर्शन एवं उसके प्रवर्तक का ज्ञात कर लेंगे। जैसे कि योग के प्रवर्तक कौन है? पतंजलि। सांख्य दर्शन के कपिल, पूर्व मीमांसा दर्शन के जैमिनी। इन सभी दर्शनों के और उनके प्रवर्तक को याद कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बौद्ध ग्रंथ मिलिंद पन्हो किस हिंद यवन शासक पर प्रकाश डालता है? क्या बोला गया है? बौद्ध ग्रंथ, कौन से ग्रंथ का नाम है? मिलिंद पन्हो किस हिंद यवन शासक पर प्रकाश डालता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मिनांडर पर। ओके, हिंद यवन शासक मिनांडर पर मिलिंद पन्हो प्रकाश डालता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नांकित में से कौन सा अशोककालीन अभिलेख खरोष्टी लिपि में है? क्या बोला गया है? ये जो अभिलेख हैं इनमें से कौन सा अभिलेख खरोष्टी लिपि में है जो कि अशोककालीन है? इसका आंसर हो जाएगा option C, Shahbazgarhi. Okay, Shahbazgarhi Kharosthi लिपि में है। इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए, भारत में शिलालेख का प्रचलन अशोक ने प्रारंभ किया। ओके, सम्राट अशोक ने। अशोक के शिलालेखों में ब्राह्मी, खरोष्टी, ग्रीक, अरमाइक इन सभी लिपियों का प्रयोग हुआ है। इनमें से शाहबाजीगढ़ी खरोष्टी लिपि में लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं, निम्नलिखित में से कौन से विद्वान कनिष्क के समकालीन थे? जो कनिष्क के राजा थे, कनिष्क राजा थे, उसके समकालीन कौन से विद्वान थे? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। कौन कौन से? फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। अश्वघोष, नागार्जुन और वसुमित्र, ये सभी कनिष्क के समकालीन थे। ओके, कनिष्क बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय का अनुयायी था, यह भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं, समुद्रगुप्त की सैनिक उपलब्धियों का वर्णन उसके किस अभिलेख में उपलब्ध है?
क्या बोला गया है? समुद्रगुप्त के जो सैनिक हैं उन सभी सैनिकों की उपलब्धियों का वर्णन किस अभिलेख में उपलब्ध है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। कौन से, कौन से अभिलेख में? प्रयाग के अभिलेख में। जो प्रयाग के अभिलेख है उसमें समुद्रगुप्त के सैनिकों का वर्णन किया गया है। ओके, समुद्रगुप्त का प्रथम उत्तराधिकारी, सॉरी चंद्रगुप्त का प्रथम उत्तराधिकारी कौन बना? समुद्रगुप्त बना। इसे भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है, यह भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गुप्त काल में वराहमिहिर ने प्रसिद्ध पुस्तक बृहत संहिता की रचना की, यह किस विषय पर आधारित प्रबंध है? क्या बोला गया है? गुप्त काल में वराहमिहिर ने प्रसिद्ध पुस्तक, कौन सी पुस्तक? बृहत संहिता की रचना की, यह किस विषय पर आधारित प्रबंध है? इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, खगोल विज्ञान पर। ओके, खगोल विज्ञान पर आधारित है यह पुस्तक बृहत संहिता। गुप्तकालीन प्रमुख विद्वान है और कौन कौन से हैं? वराहमिहिर, धन्वंतरी, ब्रह्मगुप्त आदि और पंचतंत्र भी इसी समय के लिखे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। निम्नलिखित में से किसे भारत का तोता कहा जाता है? क्या बोला गया है? निम्न में से किसे भारत का तोता कहा जाता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अमीर खुसरो को। ओके, अमीर खुसरो को भारत का तोता कहा जाता है। अमीर खुसरो का नाम मोहम्मद हसन था। यह बलबन से लेकर मोहम्मद तुगलक तक दिल्ली सुल्तानों की दरबार में रहे। ओके, दिल्ली सुल्तानों की दरबार में रहे। इन्हें तूतिए हिंद, इन्हें तूतिए हिंद जिसे भारत का तोता के नाम से जाना जाता है। ओके, तूतिए हिंद अर्थात भारत का तोता अमीर खुसरो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चार मीनार का निर्माण किसने कराया था? जो चार मीनार है उसका निर्माण किसने कराया था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अली कुतुब शाह ने। ओके, अली कुतुब शाह ने चार मीनार का निर्माण कराया। इसके बारे में देख लेते हैं। सुल्तान मोहम्मद कुली कुतुब शाह, कुतुब शाही वंश के पांचवें शासक ने पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में 1591 में चार मीनार का निर्माण करवाया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तुंगभद्रा नदी किस साम्राज्य का भरण पोषण करती थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो तुंगभद्रा नदी है वो इसमें से किस साम्राज्य का भरण पोषण करती थी? इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option B, Vijayanagar. Okay, Vijayanagar साम्राज्य मध्यकालीन दक्षिण भारत का एक साम्राज्य था। ओके, इसके राजाओं ने 310 वर्षों तक राज्य किया। इनमें प्रमुख नदी तुंगभद्रा नदी है जो कि इस साम्राज्य का भरण पोषण करती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में चिश्ती सिलसिले को किसने स्थापित किया? क्या बोला गया है? भारत में चिश्ती सिलसिले को किसने स्थापित किया? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, शेख मोइनुद्दीन चिश्ती ने। शेख मोइनुद्दीन चिश्ती ने भारत में चिश्ती सिलसिले का स्था-, स्थापित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। कुचिपुड़ी तथा भारतनाट्यम नृत्यों के बीच क्या भेद है? जो भारतनाट्यम है और कुचिपुड़ी, इन दोनों के बीच नृत्यों के बीच क्या भेद है? ओके, यह भारतीय शास्त्रीय नृत्य है, दोनों के बीच क्या भेद है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पीतल की तस्तरी की धार पर पाद रखे नृत्य करने की परंपरा परंपरा भारतनाट्यम की विशेषता है, जबकि कुचिपुड़ी नृत्य में इस प्रकार की क्रियाओं का कोई स्थान नहीं है। ओके गाइस, इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल दो।
इसके बारे में और देख लेते हैं। भारत के प्रमुख भारतीय शास्त्रीय नृत्य कौन कौन से हैं? भारतनाट्यम जो कि कौन से राज्य से रिलेटेड है? तमिलनाडु, ये याद रखेंगे। कुचिपुड़ी यह आंध्र प्रदेश से है और कथकली यह केरल से संबंधित है। इन प्र, इन सभी भारतीय शास्त्रीय नृत्य को उनके राज्य के अनुसार याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नागर, द्रविड़ और बेसर क्या है? नागर, द्रविड़ और बेसर यह सभी क्या है, किस चीज़ का नाम है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। क्या चीज़ का है? भारतीय मंदिर के वास्तु के तीन मुख्य शैलियां हैं, इन सभी का नाम है नागर शैली, द्रविड़ शैली या बेसार शैली। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पंचतंत्र मूल रूप से लिखी गई है, जो पंचतंत्र है किसके द्वारा लिखी गई है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विष्णु शर्मा के द्वारा। ओके, गुप्त काल में विष्णु शर्मा द्वारा लिखित पंचतंत्र को संसार का सर्वाधिक प्रचलित ग्रंथ माना जाता है। ओके, बाइबल के बाद इसका स्थान दूसरा है। इसे पांच भागों में बांटा गया है। कौन कौन से पांच भाग हैं इसके? पहला है मित्र भेद, मित्रलाभ, संधि विग्रह, लब्ध प्रयास और लास्ट में है अपरीक्षाकारित्व। ये सभी इनके पांच भाग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इक्विनॉक्स का तात्पर्य वह विधि है जब क्या होता है? इक्विनॉक्स, जो इक्विनॉक्स होता है उसका तात्पर्य क्या होता है? इक्विनॉक्स मतलब क्या होता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दिन और रात समान अवधि के होते हैं। ओके गाइस, इक्विनॉक्स में क्या होता है? दिन और रात समान अवधि के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान लागू होने के पश्चात निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संघ में आरक्षित राज्य था? क्या बोला गया है? संविधान लागू होने के पश्चात निम्न में से कौन सा भारतीय संघ में आरक्षित राज्य था? आरक्षित राज्य कौन सा था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सिक्किम। ओके, संविधान लागू होने के बाद भी सिक्किम जो थी भारत के भारतीय संघ की आरक्षित राज्य के अंतर्गत आती थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं, निदेशक तत्व क्या है? निदेशक तत्व क्या होता है? इसका आंसर हो जाएगा इसमें से अपवाद योग्य। ओके, निदेशक तत्व एक अपवाद योग्य है। इसके बारे में देख लेते हैं। भारतीय संविधान का भाग चार अनुच्छेद 36 से लेके 51 राज्य के नीति निदेशक तत्वों के बारे में है। निदेशक तत्वों यह बताता है कि भारत में प्रशासन किस तरह चलाया जाना चाहिए तथा देश में कानून का निर्माण किन सिद्धांतों पर आधारित होना चाहिए। ये सभी निदेशक तत्वों के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मौलिक अधिकार क्या है? मौलिक अधिकार इन चारों में से किसके अंतर्गत आते हैं? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वाद योग्य के अंतर्गत। ओके, मौलिक अधिकार वाद योग्य के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखते हैं भारत के संविधान में कल्याणकारी राज्य का आदर्श किसमें प्रतिष्ठापित है? क्या बोला गया है? भारत के संविधान में कल्याणकारी राज्य किस कल्याणकारी राज्य का आदर्श किसमें प्रतिष्ठापित है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, किसमें? राज्य के नीति निदेशक तत्व में। ओके, राज्य के नीति निदेशक तत्व में भारत संविधान के कल्याणकारी राज्य का आदर्श प्रतिष्ठापित है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संसद की निम्न में से किस एक समिति में राज्यसभा का कोई सदस्य नहीं होता? क्या बोला गया है? भारतीय संसद की जो समिति होती है उस किस समिति में राज्यसभा का कोई भी सदस्य नहीं होता? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। कौन से? प्राकलन समिति में। प्राकलन समिति में राज्यसभा का कोई भी सदस्य नहीं होता। क्या होता है प्राकलन समिति, इसके बारे में देख लेते हैं। यह समिति संसद के माध्यम से सरकार द्वारा प्राप्त किए गए धन के व्ययों का अनुमान की जांच पड़ताल करती है। ओके, सरकार द्वारा प्राप्त किए गए धन के प्राकलन करती है। ओके, इसे बोलते हैं प्राकलन समिति। इसमें राज्यसभा का कोई सदस्य। देखिए, जैन समुदाय में प्रथम विभाजन के श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक थे। कौन थे? जैन समुदाय में प्रथम विभाजन के श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे प्रथम? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए स्थूलभद्र। ओके, जैसे कि आपको पता होगा जैन मत दो भागों में विभाजित हो गए थे, श्वेतांबर और दिगंबर। ओके, स्थूलभद्र के शिष्य श्वेतांबर कहलाते थे और भद्रबाहु के शिष्य दिगंबर कहलाते थे, यह भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नांकित कथनों में चैत्य व विहार में क्या अंतर है? क्या बोला गया है? निम्न कथनों में चैत्य और विहार में क्या अंतर है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। चैत्य क्या होता है? पूजा स्थल होता है, जबकि विहार निवास स्थान होता है। इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत देखने को मिलेंगे आपको एग्जाम्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मगध साम्राज्य का अंतिम शासक निम्न में से कौन था? क्या बोला गया है? मगध साम्राज्य के निम्न में से अंतिम शासक कौन थे? निम्न में से बोला गया है। इसका आंसर हो जाएगा option C Udayin. Okay, Udayin Magadh साम्राज्य के अंतिम शासक थे। मगध के सबसे प्राचीन वंश के संस्थापक बृहद्रथ थे, यह भी याद रखेंगे। कौन? बृहद्रथ। मगध की राजधानी गिरिब्रह्म या राजगृह जिसको कहते थे थी। ओके, यह हर्यक वंश से संबंधित है। उदयन ने पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना की थी, यह भी याद रखेंगे। उदयन ने पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिंबिसार के शासनकाल में किस क्षेत्र में साम्राज्य विस्तार की प्रवृत्ति का विकास होता है? क्या बोला गया है? बिंबिसार के शासनकाल में किस क्षेत्र में साम्राज्य विस्तार की प्रवृत्ति का विकास होता है या हुआ? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उत्तरी भारत का। किस तरह? उत्तरी भारत के प्रवृत्ति का विकास हुआ बिंबिसार के शासनकाल में। ओके, उत्तरी भारत में विकास हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शिवाजी के अष्ट प्रधान का जो सदस्य विदेशी मामलों की देखरेख करता था वह था। क्या बोला गया है? शिवाजी के अष्ट प्रधान का वह सदस्य जो विदेशी मामलों की देखरेख करता था क्या कहलाता था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्या कहलाता था? Option D Sumant. Okay, क्या हो जाएगा इसका आंसर? सुमंत। देखिए शिवाजी के मंत्रिमंडल को अष्टप्रधान कहते थे, यह भी याद रखेंगे। शिवाजी के अष्टप्रधान में पेशवा, सरिये नौबत, अमात्य, चिटनीस, सुमंत, पंडित राव आदि थे, जो कि विभिन्न क्षेत्रों के देखरेख के लिए बनाए गए थे। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से में कौन सा एक युद्ध सालबाई की संधि के द्वारा समाप्त हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या बोला गया है? निम्नलिखित में से कौन सा एक युद्ध सालबाई की संधि के द्वारा समाप्त हुआ? कौन सा युद्ध? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए,
प्रथम मराठा युद्ध। ओके, प्रथम मराठा युद्ध जो कि सत्रह सौ बयासी में लड़ी गई थी, सालबाई की संधि के, के द्वारा क्या हुई, खत्म हुई। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान निम्नलिखित में से किसने फ्री इंडियन लीजन नामक सेना बनाई थी? क्या बोला गया है? भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान निम्नलिखित में से किसने फ्री इंडियन लीजन नामक सेना बनाई थी? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सुभाष चंद्र बोस जी ने। किसने? सुभाष चंद्र जी बोस ने फ्री इंडियन लीजन नामक सेना बनाई थी, यह याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये कौन से सन में बनाई थी ये भी देख लेते हैं, उन्नीस सौ इकतालीस में यह फ्री इंडियन लीजन सेना बनाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महात्मा गांधी से संबंध निम्नलिखित आश्रमों में कौन सबसे पुराना है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी से संबंध निम्नलिखित आश्रमों में से सबसे पुराना आश्रम कौन सा हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, फिनिक्स। फिनिक्स का आश्रम सबसे पुराना आश्रम है, जो कि इसके बारे में देख लेते हैं। दक्षिण अफ्रीका में फिनिक्स आश्रम की स्थापना उन्नीस सौ चार में हुआ था। ओके, यह दक्षिण अफ्रीका, अफ्रीका में स्थित आश्रम है। नेक्स्ट आ जाते हैं, विश्व में एल्यूमिनियम का सबसे बड़ा उत्पादक है। क्या बोला गया है? विश्व में एल्यूमिनियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? कौन सा है? इसका आंसर हो जाएगा option C, USA. Okay, USA aluminium का सबसे बड़ा उत्पादक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं, संसार की सबसे ऊंची सड़क जिसकी लंब, जिसकी ऊंचाई 5602 मीटर है, कहाँ पर स्थित है? कहाँ पर स्थित है संसार की सबसे ऊंची सड़क? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लद्दाख में। ओके, लद्दाख में दुनिया की सबसे ऊंची सड़क है। इसके बारे में देख लेते हैं, लद्दाख में बनी इस सबसे ऊंची सड़क की लंबाई छियासी एट्टी सिक्स किलोमीटर है। यह भी याद रखेंगे कितनी, एट्टी सिक्स किलोमीटर इसकी लंबाई है और इसकी ऊंचाई पाँच हज़ार छः सौ दो मीटर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, सुमेलित कीजिए सूची वन को सूची टू से। सूची वन में है बाघ आरक्षित क्षेत्र और सूची वन में, सूची टू में उसका राज्य। कौन कौन से बाघ आरक्षित क्षेत्र हैं और कौन कौन से राज्य में स्थित है, इसके बारे में इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। देख लेते हैं, देखिए इंद्रावती बाघ आरक्षित क्षेत्र कहाँ पे है? इसका आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़ में। पेरियार बाघ आरक्षित क्षेत्र यह है केरल में। सिमलीपाल यह है आपके उड़ीसा में और बांदीपुर यह है कर्नाटक में। इस तरीके से सभी को याद रखेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान की समवर्ती सूची की धारणा किस देश के संविधान से ली गई है? देखिए भारत, भारत की जो संविधान है उसमें हर से हर सूची को किसी किसी देश से लिया गया है। तो इसमें बोला गया है समवर्ती सूची की धारणा को किस संविधान, किस देश के संविधान से लिया गया है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, किसमें? ऑस्ट्रेलिया देश से। ओके, और ऑस्ट्रेलिया से क्या क्या लिया गया है हमारे संविधान में ये देख लेते हैं। देखिए ऑस्ट्रेलिया से प्रस्तावना की भाषा, केंद्र व राज्य के बीच संबंध तथा शक्तियों का विभाजन, यह सभी ऑस्ट्रेलिया देश से लिया गया है हमारे संविधान के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सुमेलित कीजिए सूची वन को सूची टू से। ओके, सूची वन में क्या है? अनुच्छेद सिक्सटी वन, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए को मिलाते जाएंगे, अनुच्छेद, अनुच्छेद सिक्सटी वन क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति पर महाअभियोग का अनुच्छेद है। अनुच्छेद सिक्सटी सेवन यह हो जाएगा उपराष्ट्रपति को पद से हटाना। अनुच्छेद नाइन्टी फोर यह हो जाएगा लोकसभा अध्यक्ष को पद से हटाना और अनुच्छेद नाइन्टी यह हो जाता है राज्यसभा के उपसभापति को पद से हटाना। ये सभी अनुच्छेद को याद रखेंगे, किस अनुच्छेद में किस राज्य किस अध्यक्ष को पद से हटाया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधानसभा की सत्रावसान की अवधि में राज्यपाल द्वारा जारी किए गए अध्यादेश की अधिकतम अवधि कितनी हो सकती है? क्या बोला गया है? राज्यसभा विधानसभा की सत्रावसान की अवधि में राज्यपाल द्वारा जारी किए गए अध्यादेश की अधिकतम अवधि कितनी हो सकती है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कितनी हो सकती है? विधानसभा सत्र प्रारंभ होने के छह सप्ताह तक राज-, राज्यपाल द्वारा जारी किए गए अध्यादेश की अध-, अधिकतम अवधि रहती है। ओके, विधानसभा सत्र प्रारंभ होने के छह सप्ताह तक इसकी अधिकतम अवधि रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, भारतीय संविधान के अनुसार राज्यों की विधायिका में सम्मिलित है। क्या बोला गया है? भारतीय संविधान के अनुसार राज्यों की जो विधायिका बनाई गई है उसमें क्या सम्मिलित है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, क्या हो जाएगा? केवल फोर। ओके, राज्यपाल, विधानसभा एवं विधान परिषद जहां इसका अस्तित्व है, यह किस राज्यों की विधायिका में क्या है? यह सम्मिलित है। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा शहरी शासन, शहरी स्थानीय शासन को संवैधानिक दर्जा दिया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या बोला गया है क्वेश्चन में? किस संवैधानिक संशोधन द्वारा शहरी स्थानीय शासन को संवैधानिक दर्जा दिया गया है? शहरी स्थानीय शासन को संवैधानिक दर्जा कौन से संविधान संशोधन के द्वारा दिया गया है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कौन से? सेवेंटी फोर। ओके, चौहत्तरवा संविधान संशोधन द्वारा स्थानीय शहरी स्थानीय शहरी शासन को संवैधानिक दर्जा दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य साक्षरता के राष्ट्रीय औसत से नीचे है? क्या बोला गया है? वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य साक्षरता के राष्ट्रीय औसत से नीचे है या नीचे रहा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कौन से राज्य? उड़ीसा। उड़ीसा राज्य राज्य साक्षरता के राष्ट्रीय औसत से क्या रहा? नीचे रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं, सुपर 301 क्या है? ओके, सुपर 301 बोलते हैं, सुपर 301 क्या है? इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, यह अमेरिकी व्यापार कानूनी की वह धारा है जो उन्हें अपने आयात पर उच्च सीमा शुल्क लगाने की शक्ति देती है। इसे सुपर 301 कहते हैं। ओके, सुपर 301 अमेरिकी व्यापार की कानूनी धारा जो उन्हें अपने आयात पर उच्च सीमा शुल्क लगाने की शक्ति प्रदान करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? बोला गया है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कौन सा विश्व मान-, विश्व मानवाधिकार दिवस 1 दिसंबर। ओके, 1 दिसंबर कौन सा दिन रहता है? इस दिन एड्स दिवस मनाए जाते हैं। बाकी देख लेते हैं, विश्व साक्षरता दिवस 8 सितंबर, संयुक्त राष्ट्र दिवस 24 अक्टूबर, विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित युग्मों में से कौन एक सुमेलित नहीं है? क्या बोला गया है? निम्नलिखित युग्मों में से कौन एक सुमेलित नहीं है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कौन सा? पुलित्जर पुरस्कार, जो कि धर्म में प्रगति इस क्षेत्र में पुलित्जर पुरस्कार को नहीं दिए जाते। ओके, इसके बारे में देख लेते हैं। 1917 में प्रारंभ किए गए पुलित्जर पुरस्कार संयुक्त राज्य अमेरिका का एक प्रमुख पुरस्कार है। ओके, जो समाचार पत्रों की पत्रकारिता, साहित्य एवं संगीत रचना के क्षेत्र में दिए जाते हैं। ओके, और बाकी देख लेते हैं, कलिंग पुरस्कार विज्ञान की लोकप्रियता में दिए जाते हैं, डेविड कोहन पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में, बोरलॉग पुरस्कार कृषि के क्षेत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाते हैं, मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित होने वाले प्रथम भारतीय हैं। क्या बोला गया है? मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित होने वाले प्रथम भारतीय कौन है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, आचार्य विनोबा भावे। आचार्य विनोबा भावे मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित होने वाले प्रथम भारतीय हैं। ओके, देखिए इस पुरस्कार को एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। उन्नीस सौ अंठावन में विनोबा भावे को सामुदायिक नेतृत्व के क्षेत्र में यह पुरस्कार दिया गया था। बौद्ध संघ में प्रवेश को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो बौद्ध धर्म है उस बौद्ध धर्म के जो बौद्ध संघ है उसमें प्रवेश को क्या कहा जाता था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उपसंपदा। क्या कहा जाता था? बौद्ध धर्म के बौद्ध संघ में सम्मिलित होने को उपसंपदा कहा जाता है। इसके बारे में और देख लेते हैं। बुद्ध ने अपने सर्वाधिक उपदेश कौशल देश की राजधानी श्रावस्ती में दिए थे। बौद्ध संघ में सम्मिलित होने के लिए न्यूनतम आयु पंद्रह वर्ष थी, यह भी याद रखेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। योगाचार या विज्ञानवाद के प्रतिपादक थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, योगाचार या विज्ञानवाद बोलते हैं जिसे, विज्ञानवाद के प्रतिपादक कौन थे? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मैत्रेयनाथ। कौन थे? मैत्रेयनाथ योगाचार के प्रतिपादक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और औरंगजेब ने किसको शाही बात उज जमानी की उपाधि प्रदान की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मुगल शासन से संबंधित एक क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। क्या पूछा गया इसमें? औरंगजेब ने किसको शाही बात उज जमानी की उपाधि प्रदान की थी? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जहां आरा को। ओके, जहां आरा को औरंगजेब ने शाही बात उज जमानी की उपाधि प्रदान की थी। इसके बारे में और रिलेटेड क्वेश्चन देख लेते हैं। औरंगजेब के गुरु मीर मोहम्मद हाकिम थे, यह भी याद रखेंगे। औरंगजेब ने अलमागीर की उपाधि, आलमगीर की, सॉरी, औरंगजेब ने आलमगीर की उपाधि धारण की थी। ओके, फ्रांसीसी यात्री फ्रांसकोइस बर्नियर इनके चिकित्सक थे, यह भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन अकबर के दरबार में चित्रकार नहीं था? क्या बोला गया है? इनमें से कौन अकबर के दरबार में चित्रकार नहीं था? कौन नहीं था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कल्याण दास। बाकी बचे दसवंत, बसावन, अब्दुल रसमत, ये सभी अकबर के दरबार के प्रमुख चित्रकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राम प्रसाद बिस्मिल का नाम किससे संबंध है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इन षड्यंत्र केस में से राम प्रसाद बिस्मिल का नाम किस षड्यंत्र केस से सम्मिलित है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, काकोरी षड्यंत्र केस, जिसे जिसे काकोरी कांड के नाम से भी जाने जाते हैं। इसके बारे में देख लेते हैं, 9 अगस्त 1925 को रेलगाड़ी से सरकारी खजाने को काकोरी स्टेशन में लूट लिया गया था, इसके इसे काकोरी कांड के नाम से जाना जाता है। ओके, इसमें सम्मिलित प्रमुख नाम राम प्रसाद बिस्मिल, और देख लेते हैं राजेंद्र लाहिड़ी, रोशन सिंह, अशफाक उल्लाह खां, ये सभी थे, इन सभी के नाम याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेशनल प्लानिंग कमेटी का गठन किया गया, कब किया गया और किसके द्वारा किया गया? नेशनल प्लानिंग कमेटी का गठन किसके द्वारा किया गया? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा नेशनल प्लानिंग कमेटी की गठन की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हीरे के उत्पादक राष्ट्रों को बढ़ते क्रम में लगाएँ। क्या दिया, क्या बोला गया है? इस पांच में से हीरो के उत्पादक राष्ट्र को बढ़ते क्रम में लगाएं। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। सबसे पहले आता है अंगोला, उसके बाद घाना, फिर कांगो, बेल्जियम और थर्ड में दक्षिण अफ्रीका। ये सभी बढ़ते क्रम में है हीरे के उत्पादक राष्ट्र। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सदाबहार वन पाए जाते हैं। ओके, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन किस रीजन में पाए जाते हैं? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, विषुवतीय क्षेत्र, इक्वेटोरियल रीजन में। ओके, इक्वेटोरियल रीजन में सदाबहार वन पाए जाते हैं। इसके बारे में देख लेते हैं, सदाबहार वन में हर समय लगभग हरियाली रहती है। भारत में सदाबहार वन पश्चिम की घाटियों में पाए जाते हैं। इस वन में औसत 175 सेंटीमीटर वर्षा होती है। यह भी याद रखेंगे, 175 सेंटीमीटर वर्षा औसत होती है इस रीजन में। Okay, equatorial region. Next question देखते हैं, देखते हैं केंद्र में द्वैध शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, केंद्र में बोला गया है, केंद्र में द्वैध शासन किस अधिनियम के द्वारा स्थापित किया गया? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, भारत सरकार अधिनियम 1935। ओके, भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा केंद्र में द्वैध शासन अधिनियम पारित किया गया। इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए, भा-, 1919 भारत शासन अधिनियम द्वारा प्रांतों में द्वैध शासन प्रणाली का प्रवर्तन किया गया था। किसमें? प्रांतों में। लेकिन इसे 1935 में भारत सरकार अधिनियम द्वारा समाप्त कर दिया गया और 1935 में द्वैध शासन अधिनियम पारित की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मिनर्वा मिल्स के मामले में उच्चतम न्यायालय ने अपने किस मुकदमे में दिए गए फैसले की पुष्टि की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो मिनर्वा मूल मिल्स का मामला हुआ था उसमें उच्चतम न्यायालय ने अपने किस मुकदमे में दिए गए फैसले के जरिए अपनी पुष्टि की थी या किस मुकदमे में दिए गए फैसले के अनुसार इसमें फैसला सुनाया था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केशवानंद भारती मुकदमा। ओके, केशवानंद भारती मुकदमा के मुकदमा में जो फैसला सुनाया गया था उसी के तथ्य पर या उसी को आधार मान के मिनर्वा मिल्स के ऊपर फैसला सुनाया गया। इसके बारे में देख लेते हैं, मिनर्वा मिल्स बनाम भारत संघ का मामला जो कि 1980 में हुआ था, इस पर फैसला केशवानंद भारती के केशवानंद भारती के निर्णय को ध्यान में रखकर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में संसदीय प्रणाली की सरकार है क्योंकि, क्या बोला गया है? भारत में संसदीय प्रणाली की सरकार है क्योंकि, क्योंकि इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। ओके, इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत पूछे जाएंगे। मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है, इसलिए भारत में संसदीय प्रणाली की सरकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, व्यय का अनुमान किस रूप में भारतीय संसद के समक्ष रखा जाता है? क्या बोला गया है? जितने भी भारत सरकार के द्वारा आय व्यय का अनुमान होता है वो सभी व्यय का अनुमान भारतीय सांसद के समक्ष रखा जाता है किस रूप में? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अनुदान का अनुरोध के रूप में भारतीय व्यय का अनुमान रखा जाता है। ओके, अनुदान का अनुरोध इस, इसके रूप में अनु, व्यय का अनुमान रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बजट एक लेख पत्र है। क्या बोला गया है? बजट एक लेख पत्र है जो किसके अंतर्गत आती है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सरकार की राजकोषीय नीति के अंतर्गत आती है बजट, जो कि एक लेख पत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान में बंदी प्रत्यक्षीकरण की रिट जारी करने की शक्ति किसमें निहित है? क्या बोला गया है? भारतीय संविधान में जो बंदी प्रत्यक्षीकरण है उसमें रिट जारी करने की शक्ति किसमें निहित है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उच्च न्यायालयों और उच्चतम न्यायालय दोनों में। ओके, उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय दोनों में बंदी प्रत्यक्षीकरण के ऊपर रिट जारी, जारी करने की शक्ति प्रदान है। देखिए यह क्या है, यह एक प्रकार का कानूनी आज्ञा पत्र है जिसे रिट कहते हैं, जिसके द्वारा किसी गैर कानूनी कारणों से गिरफ्तार व्यक्ति को क्या मिलती है, रिहाई मिलती है। इसमें उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय के द्वारा रिहाई मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से पंचायती राज पर अशोक मेहता की अनुशंसा नहीं है? जो अशोक मेहता ने पंचायती राज के ऊपर अनुशंसा दी थी उसमें से निम्न में से कौन सी अनुशंसा या कौन सा विषय नहीं है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, त्रिस्तरीय व्यवस्था का निर्माण। ओके, त्रिस्तरीय व्यवस्था का निर्माण अशोक मेहता की अनुशंसा में नहीं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय आय में निम्नलिखित में से किसको सम्मिलित नहीं किया जाता है? जो अपने देश का राष्ट्रीय आय है उसमें से निम्नलिखित में से किसे सम्मिलित नहीं किया जाता? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, भूमि का विक्रय। भूमि के विक्रय में जो धन अर्जित होते हैं उसे राष्ट्रीय आय के अंतर्गत नहीं रखा गया है। बाकी बचे एक फर्म का विक्रय, कर्मचारियों का वेतन, सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र के निर्यात, ये सभी भारतीय आय के अंतर्गत सम्मिलित किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आर्थिक विकास सामान्यतः युग्मित होता है। जो आर्थिक विकास है वो सामान्यतः किसमें युग्मित है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, किसमें? स्फीति में, इन्फ्लेशन में। ओके, आर्थिक विकास स्फीति के साथ होती है। स्फीति क्या होती है? इसका अर्थ होता है वृद्धि। ओके, मुद्रा स्फीति में जब किसी अर्थव्यवस्था में सामान्य कीमत स्तर लगातार बढ़े और मुद्रा का मूल्य कम हो जाए, यह होता है मुद्रा स्फीति। यह गणितीय आकलन पर आधारित एक अर्थशास्त्रीय अवधारणा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रेड फ्लैग भारत और निम्न में से कौन से एक देश के बीच हुए संयुक्त अभ्यास का नाम है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रेड फ्लैग भारत और कौन से देश के बीच हुए अभ्यास, संयुक्त अभ्यास का नाम है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अमेरिका के बीच। ओके, अमेरिका और भारत के बीच हुए संयुक्त अभ्यास का नाम रेड फ्लैग रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सुमेलित कीजिए सूची वन को सूची टू से। सूची वन में क्या है? अंतर्राष्ट्रीय दिवस, और सूची टू, सूची टू में क्या है? उनकी तिथि। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। देखते, देख लेते हैं, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाई जाती है? पाँच जून को, और विश्व जनसंख्या दिवस ग्यारह जुलाई, विश्व वानिकी दिवस इक्कीस मार्च और विश्व तंबाकू दिवस इकतीस मार्च को। सो
सो गाइस, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले। Thank you so much.